Dear students, welcome to active learners point. आज की इस वीडियो में हम देख रहे हैं स्टैंडर्ड थर्ड का EVs-1 का lesson number 9, where does water come from, इस लेसन के क्वेश्चन एंड आंसर, यानी कि आपके घर में पानी कहाँ से आता है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे एक छोटी सी एक रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन के ऑल बटन को दबा दीजिए और वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक कर दीजिए। फर्स्ट क्वेश्चन है, where does the water in your house come from. तुम्हारे घर में पानी कहाँ से ला, लाया जाता है या कहाँ से आता है। तो इसका आंसर है, the water in our house comes from distant lakes, wells and water tanks through pipeline. तो हमारे जो घर में पानी कहाँ से आता है, डिस्टेंट से आता है, लेक्स से आता है, जो कुएँ होते हैं वेल्स उससे आता है, या, अ, डैम्स के थ्रू आता है, पाइपलाइन से पहुंचाया जाता है। सेकेंड क्वेश्चन है, from what do rivers, wells, springs and lakes get water. तो इन जगहों पर जो रिवर्स है, वेल्स है, स्प्रिंग्स है, लेक्स है, तो यहाँ पर कहानी पानी कहाँ से आता है। तो इसका सही आंसर है rivers, wells, springs and lakes get water from rain, यानी कि जो मेन सोर्स है इन सब जगहों का वो है रेन। बारिश का पानी होगा तभी तो कुओं में, तालाबों में और चश्मों में पानी आएगा। ठीक है। थर्ड क्वेश्चन है, what will happen if you do not collect rain water. अगर हम बारिश का पानी जमा नहीं करेंगे तब क्या होगा। तो इसका आंसर है, we will face a problem of storage of water if you do not collect rain water. अगर हम उसको कलेक्ट नहीं करेंगे तो हमें, हम उसको स्टोर नहीं कर पाएंगे और उसको हम यूज़ नहीं कर पाएंगे। ठीक है, तो ये थे इस लेसन के क्वेश्चन आंसर। अगर आपको अच्छे लगे हैं तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching.